हाँ जी सारा भाई नमस्कार, मैं आपका दोस्त कमल आज फिर से बहुत ही शानदार फार्म, बहुत ही बढ़िया भाई साहब ने मात्र दो गाय से शुरुआत की है। बहुत ही बढ़िया अभी न्यू फार्म स्टार्ट किया है। हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे कि कैसे क्या शेड्यूल तैयार किया गया और कैसे कितनी लागत लगी है, कितने भाई कितने का फार्म बनाया है भाई साहब ने, और टी सेट बेहतर है या ये बिल्कुल चटाई वाला बेहतर होता है। तो आज हम भाई साहब से बात करेंगे कि जब कोई भी युवा अगर न्यू फार्म खोलता है तो उसे मतलब कि किस फील्ड में ज़्यादा पैसे लगाना चाहिए, या मतलब कि कौन सी ऐसी हर मतलब कि हर फील्ड में उतरने से पहले उसको क्या जानकारी होनी चाहिए और क्या नहीं होनी चाहिए। ये देखिए मात्र भाई साहब ने बहुत ही बढ़िया सुंदर फार्म अभी न्यू स्टार्ट किया है। मात्र अभी तक फार्म में दो cow लेकर आए हैं और आप देख रहे हैं बिल्कुल अभी शुरुआत ही है। आज का फर्स्ट वीडियो इन्हीं फार्म पर बना रहा हूँ मैं, न्यू फार्म है। ये देखिए कितना ये शानदार फार्म बनाए हैं भाई साहब ने। लगभग ज़मीन के लेवल का नहीं, ज़मीन से दो से तीन फीट ऊंचा है, क्योंकि अगर अब अभी क्या है कि बारिश का मौसम है इसलिए थोड़ा सा ऊंचा रखा है भाई साहब ने, क्योंकि पानी मतलब एक एक लेवल का ना हो जाए, खेत के बराबर ना हो जाए। तो ये देखिए पैंतीस बाई साठ का, पैंतीस इंटू साठ, पैंतीस चौड़ाई है और साठ लंबाई है। ये देखिए मतलब कितना सुंदर और कितना सस्ता फार्म टी सेट से सबसे बेहतर होता है कि आप पहले बिजनेस शुरू कर रहे हो या कुछ व्यापार शुरू कर रहे हैं तो ऐसे फील्ड में पैसे लगाओ कि उसमें हमें ज़्यादा मुनाफा हो, ज़्यादा फ़ायदा हो, कोई नुकसान ना हो। तो भाई साहब ने मात्र सत्तर हज़ार में ये फार्म बना के तैयार एकदम कंप्लीट कर चुके हैं। अभी मात्र दो गाय लेकर आए हैं। हम भाई साहब से पूरी जानकारी लेंगे कि जब कोई भी युवा अगर फार्म शुरुआत करे तो किसमें ज़्यादा पैसे लगाए, यानी कि मतलब जो चीज़ होती ना कि मतलब ऐसे चीज़ में पैसे लगाने की ज़रूरत होती है जहाँ लगाने की चाहिए हमें। देखिए बिल्कुल नया फार्म बनाया भाई साहब ने, बहुत ही सुंदर कम बजट में भाई साहब ने मात्र सत्तर हज़ार में फार्म बना के स्टार्ट कर चुके हैं। आज भाई साहब ने मात्र दो गाय से शुरुआत कर चुके हैं। अभी जब इनके फार्म पर लगभग ये पच्चीस गाय का सेट बना चुके हैं भाई साहब। पच्चीस गाय जब इनकी पूरी होगी जब हम हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे। जय गौ माता, जय हिंद।